थर्ड फैक्टर है, थर्ड फैक्टर की हम बात करेंगे, enzyme CONCENTRATION है। अब देखें enzyme CONCENTRATION जो है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है to the concentration of substrate, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर मैं आपको यहाँ पे एक मिसाल दूं कि enzyme, enzyme की CONCENTRATION को आप बढ़ाएंगे तो enzyme की एक्टिविटी बढ़ती जाएगी। ये देखें वेलोसिटी है, ये एक्टिविटी है, और यहाँ पे enzyme की CONCENTRATION को आप बढ़ा रहे हैं। यहाँ पे आपने enzyme को जैसे, enzyme की जैसे CONCENTRATION को आप बढ़ाते हैं तो enzyme की एक्टिविटी बढ़ती जाती है। मगर एक टाइम ऐसा आता है कि enzyme की एक्टिविटी कांस्टेंट हो जाती है, क्योंकि अगर मैं आपको एक मिसाल दूं, बिलफर्ज ये यहाँ पे substrate मौजूद हैं, ये, ये सारे substrate हैं, ये सारे substrate हैं, ये सिक्स substrate मैंने बनाए हैं, ठीक है। अब आप अगर enzyme, अ, को बढ़ाएंगे, बिलफर्ज यहाँ पे एक enzyme है, अभी अभी एक enzyme है, ठीक है। अब एक enzyme है तो जाहिर सी बात है इसमें आके ये सैचुरेटेड होगा, आके अटैच होगा और प्रोडक्ट बनाएगा। अब enzyme की आप एक्टिविटी, enzyme की सॉरी CONCENTRATION आप बढ़ाते जाएं, enzyme के नंबर्स को आप बढ़ाते जाएं। अभी आपने जो है तीन enzyme कर दिए तो जाहिर सी बात है substrate अवेलेबल है तो जो enzyme की एक्टिविटी है वो बढ़ती जाएगी। और, और मज़ीद आप बढ़ाएंगे, enzyme की CONCENTRATION को आप बढ़ाते जाएंगे, enzyme की CONCENTRATION को आप डबल कर देंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सिक्स substrate हैं और सिक्स enzyme हैं। तो अब जो ये एक्टिविटी है enzyme की, ये एक्टिविटी अब कांस्टेंट हो जाएगी। तो आपको नज़र आ रही है कि यहाँ पे enzyme की एक्टिविटी कांस्टेंट है। जैसे जैसे हम, हमने enzyme की CONCENTRATION को बढ़ाया, जितने substrate मौजूद थे वो सारे के सारे इसके साथ सैचुरेटेड हो गए, वो प्रोडक्ट बनाने लगे। मीन्स इनिशियली अगर हम बात करें enzyme, अ, की CONCENTRATION को आप बढ़ाएंगे तो एक्टिविटी बढ़ेगी, मगर एक ऐसा टाइम आएगा जब enzyme की एक्टिविटी कांस्टेंट हो जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपकी enzyme activity increases with the enzyme, with the increases of enzymes. Enzyme की एक्टिविटी बढ़ती है जैसे ही आप enzyme की CONCENTRATION को बढ़ाते हैं। इनिशियली शुरू में अगर आप बढ़ाते हैं, जैसे यहाँ पे नजर आ रहा है, but some time it remain constant, मगर कुछ वक्त के बाद ये कांस्टेंट रह जाएगा। ये कांस्टेंट क्यों होगा? क्योंकि अब जो है enzyme और substrate जो है वो बराबर हो गए हैं। तो हमने यहाँ पे लिखा है कि enzymes concentration is directly proportional to the substrate. जितने substrate होंगे उतने ही enzyme आते जाएंगे और एक वक्त ऐसा आएगा कि ये जो एक्टिविटी है enzyme की, enzyme की एक्टिविटी कांस्टेंट हो जाएगी।
तो आगे हम Substrate को अगर यहाँ पे आप बढ़ाएंगे, मिसाल के तौर पे यहाँ पे छः, यहाँ पे छः आपको नज़र आ रहे हैं enzyme और छः Substrate, Substrate है। अगर Substrate की conCentration को आप बढ़ाते हैं और मज़ीद बढ़ाते हैं, Substrate की conCentration को आप बढ़ाते जाएं तो enzyme की एक्टिविटी इंक्रीज होगी। शुरू में इंक्रीज होगी, शुरू शुरू में enzyme की एक्टिविटी इंक्रीज होगी। मिसाल के तौर पे यहाँ पे छः, छः enzyme है और ये, ये Substrate नहीं है, बिलफर्ज दो Substrate है, तो बिलफर्ज आपने दो मज़ीद और बढ़ाए तो रेट ऑफ रिएक्शन जो है बढ़ेगा। दो और मज़ीद बढ़ाए, चार हो गए, दो और मज़ीद आपने ऐड कर लिए Substrate को तो enzyme की एक्टिविटी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। मीन्स यहाँ पे छः Substrate हो जाएंगे और छः यहाँ पे enzyme हो जाएंगे। अब दो मज़ीद और आप Substrate बढ़ा रहे हैं और मज़ीद आप ऐड कर रहे हैं, तो अब क्या होगा कि ये जो Substrate हैं, ये Substrate छः के छः Substrate इन छः के छः enzyme को सैचुरेटेड कर चुके होंगे। ये जो एक्टिव साइट है, अब एक्टिव साइट पे जगह नहीं है कि ये Substrate आए। तो एक टाइम ऐसा आएगा कि अगर आप और मजीद बढ़ा देंगे, एट हाई लेवल पे Substrate की conCentration को बढ़ा देंगे, तो enzyme की एक्टिविटी पे अफेक्ट आएगा और enzyme की एक्टिविटी कम होगी। अब हम ज़रा इसको हम देखते हैं। अगर आप Substrate को, Substrate की conCentration को बढ़ा रहे हैं, नंबर फोर जो हमारे पास है substrate concentration, substrate concentration, substrate concentration को आप देखेंगे तो reaction, reaction increases with the increases with the increase with an increases in a concentration of substrate. उन्होंने कहा कि रिएक्शन जो है इंक्रीज होता है with the increase with the with an increases of of the concentration of the substrate. Substrate जो है जैसे आप बढ़ाएंगे तो रिएक्शन भी बढ़ेगा। In a condition where enzyme concentration remain constant, जब enzyme की conCentration अगर जो है वो कांस्टेंट रहे, एक ही रहे, तो जो है बढ़ती जाएगी, जो एक्टिविटी है, रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ेगा। मगर जब आपके पास enzyme है ही छः, अगर छः enzyme हैं और छः ही सैचुरेटेड हो चुके हैं, तो अब कहाँ से एक्टिविटी बढ़ेगी? अब एक्टिविटी नहीं बढ़ सकती, अब एक्टिविटी बढ़ ही नहीं सकती। जितने भी आप चाहे Substrate बढ़ा दें, जब तक ये यहाँ से प्रोडक्ट बन के ये रिलीज नहीं होंगे और ये फ्री नहीं होंगे, तो जो है नेक्स्ट Substrate यहाँ पे लगेगा। अगर आप उसके बावजूद भी जो है इन आप Substrate को बढ़ा रहे हैं at a very high हाई conCENTRATION, तो क्या होगा उसको देखते हैं। मगर यहाँ पे देखें इंक्रीजेज विल कंटिन्यूस, अगर आप इंक्रीज कंटिन्यूस करते जा रहे हैं और all enzyme become saturated with substrate, जितने भी enzyme है सारे सेचुरेटेड हो गए, मीन सारे जो है, अ, Substrate उसके अंदर एक्टिव साइट पे लग गया है और अब कोई भी खाली enzyme नहीं है, कोई खाली enzyme इसमें नहीं बचा है कि वो आगे चल के जो है Substrate के साथ मिले और जो है प्रोडक्ट बनाए। तो यहाँ पे क्या होता है कि अगर आप इसको देखेंगे, इसको फिगर को, कि आप शुरू शुरू में अगर आप Substrate को बढ़ाते हैं, Substrate की conCENTRATION को अगर आप बढ़ाते हैं तो enzyme की एक्टिविटी भी बढ़ती है। मगर जब छः के छः, अ, जो एंजाइम्स थे उनकी एक्टिव साइट पे Substrate लग गया तो अब enzyme की एक्टिविटी क्या होगी, enzyme की एक्टिविटी कांस्टेंट हो जाएगी। Enzyme जो है, enzyme, अ, जो इंक्रीजिंग जो conCENTRATION है does not affect the reaction. यहाँ पे जो आप Substrate बढ़ा रहे हैं इसकी conCENTRATION अब रिएक्शन पे कोई भी अफेक्ट नहीं करेगी, मगर आप उसके बावजूद भी ज्यादा Substrate बढ़ा रहे हैं। अब आती है थर्ड पॉइंट हमारी कि एट वेरी हाई conCENTRATION, आपने बहुत ज्यादा Substrate दे दिए हैं। अब Substrate क्या करेंगे, substrate exert a retarding effect upon the enzyme concentration, enzyme के सॉरी enzyme एक्टिविटीज, enzyme की एक्टिविटी पे अब जो है ये, अब, अब जो ये है ये अफेक्ट करेंगे। अब अफेक्ट की एक्टिविटी जो है अफेक्ट होती है, इसके दो रीजन हैं। एक रीजन ये है, एक रीजन ये है कि अगर जो है ज्यादा Substrate हैं देन enzyme, हायर conCENTRATION है, अगर क्या है हायर conCENTRATION है, हायर conCENTRATION है किसकी, of substrate, substrate then enzyme. Enzyme से अगर Substrate ज्यादा है, बिलफर्ज यहाँ पे, यहाँ पे आपके पास दो enzyme हैं, enzyme अगर यहाँ पे दो हैं, अब enzyme दो हैं और आप, आपने Substrate यहाँ पे बहुत सारे लगा दिए हैं, बहुत सारे Substrate यहाँ पे आपने दे दिए हैं, बिलफर्ज चार पांच Substrate आपने यहाँ पे दे दिए हैं। तो अब देखिए इन Substrate में कंपटीशन होगी, अब जो है इसकी एक्टिविटी, एक्टिविटी पे अफेक्ट आएगा और जो है enzyme सही से काम नहीं करेगा। जो नंबर टू इसमें पॉइंट है कि अगर यहाँ पे जो प्रोडक्ट बन रही है, जो एंड प्रोडक्ट बन रही है उसकी एक्यूमुलेशन हो, तो जो बी पॉइंट है वो ये है कि accumulation, Accumulation of end product, जो एंड प्रोडक्ट है, एंड प्रोडक्ट यहाँ पे एक्यूमुलेट हो जाए, यहाँ पे इकट्ठी हो जाए, जो प्रोडक्ट है यहाँ पे इकट्ठी हो जाए, सेचुरेटेड ना हो, तो enzyme की एक्टिविटी पे भी अफेक्ट आएगा। तो कहने का मकसद ये है कि जो Substrate की conCentration है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है up to the certain maximum velocity after which further increases in a substrate concentration has no effect. Last वाली लाइन अगर आप बुक में देखेंगे, has no effect on the rate of reaction. अगर आप और ज्यादा जो है Substrate बढ़ाएंगे तो जो enzyme की एक्टिविटी है उस पर अफेक्ट नहीं आएगा। तो ये हमारा जो था फैक्टर्स थे, जो फैक्टर्स आपके बुक में दिए हुए हैं उनमें हमने सब पे डिस्कस कर दिया है।